देखिए फ्रेंज आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी ऐसा चटपटा और रसीला निम्बू का चार बनाने की रेसिपी तो फ्रेंज अगर आप भी ऐसा बढ़िया निम्बू का चार बनाना चाहते हैं तो मेरी इस वीडियो को लास्त तक जरूर देखिए यह अचार आपका दो तिन साथ तक बिल्कुल भी खराब नहीं होगा और बहुत ही बढ़िया लगेगा तो फ्रेंज अगर आपको मेरी रेसिपी जाननी है देखनी है तो मेरी इस वीडियो को लास्त तक जरूर देखिए हेलो फ्रेंज वेल्कम टू माई चैनल सूपर क्रेटिव वर्ल्ड एट होग देखिए फ्रेंज आज मैं आपके लिए नीमु का अचार बनेन की रेसिपी लाई हूँ जिसको बनाना बहुत ही असान है और आज हम अगर इस रेसिपी से ही नीमु का अचार बनाएंगे तो हम बहुत एजिली नीमु का अचार को बना लेंगे और ये फूरे साल तक बिल्कुल सही रहेगा ये रेसिपी मैंने अपनी ममा से सिखी है तो मैं ममी इसी रेसिपी से नीमु का अचार बनाती थी तो आज हम भी इस रेसिपी से ऐसे ही नीमु का अचार बनाएंगे तो फ्रें को कोई ना रहे इसमें कोई पाने काश नहीं होना चाहिए अमरा नीमबू का चाहर्ण खराम हो जाएगा तो देखे फ्यंस मैंने को अच्छी दोकर सुखा लिया है अब हम इनको छोटे-छोटे पीस में कट करेंगे मैं आप चाहिए तो इनको ऐसे धी कट कर सकते हैं इतना ही लेकिन मैं इनको पूरा अलग-अलगी कट करूँंगी उससे क्या है निम्मू का चा जल्दी बन जाता है निम्मू अच्छे से जल्दी ही किसी नीमू में कोई दाग गहरा हो तो आप उस नीमू को अलग रख दीजिए हमें हमें उस नीमू को यूज नहीं करना है तो देखें फ्रेंट हम सभी नीमू को ऐसे ही काट लेंगे इस हैसे पीसे नीमू काचाय बनाना बहुत ही आसान है यह दस पंदा मिट में बन जाता है और यह सालों साल तक चलता है बस हमें कुछ ट्रिक्स फॉलो करने होते हैं जिससे हमार आचार बिलकुल भी खराब नहीं हो तो फ्रेंट देखें हम ऐसे ही सारे नीमू को अच्छे से काट लेंगे इदेखें फ्रेंट की थोड़ा सा ए ऐसे काल हो रहा है तो अम इसको अलका सा ऐसे निकाल देंगे तो ह मैंने सारी नीमू को ऐसे पीसिस में कात लिया है यह ने इसमें से 3-4 नीमू बचा दिये हैं उनको हम अभी बाद में यूज़ करेंगे तो देखिए हमने सबी नीमू पर अच्छे से छोडी शोटी फांक में कात लिया है अब मैंने हाँ पर कुछ मसाले लिए है यह देखिए जब हमें नीबु का चा बनाना हो तो अपने मशाले इसी रेशों में लेंडे हैं गर्म मसाला 50 ग्राम धनिया पाउडर 100 ग्राम नमक तो यह तीनों हो गए 200 ग्राम तो ऐसे अगर हम 2 किलो या फिर जादेर मीमू का चार बनाते हैं तो हम इसका मल्टीपल में ही मसाले यूज़ करेंगे हमें एक किलो निम्बू में 100 ग्राम नमक भी लेना है और यह मसाले भी उसी देशों में लेने हैं तो देखें अब हम सिंपली जा करेंगे एक ऐसे डिबा लेंगे इसको मैंने अच्छी से दो कर सुखा दिया है अब हम इसमें इस निम्बू के पीस है इनको थोड़ा थोड़ इसको में और नijke मसाले लिए है इसको मां अच्छी से मिक्स छलेंगे हैए हम भी साले की सींग्राइब नएग और फ्रेश में वियूझे हैं आँ मसाले किचन में shop करते हैं हमें उसमें से नहीं लेने हैं हमें नए मसाले ही यूज करने हैं क्योंकि उस dispouse में अन का हाथ लग जाता है तो अगर हम मसाला को यूज करेंगे तो उससे हमारा अचार फ्राब हो तो यह वाला टिप आप मेरा जरूर ध्यान लखें तो हमें बिल्कुल फ्रेश मसाले ही लेने हैं अब देखे मैंने आपर सारे मसाले अची से मिक्स कर लिए हैं अब हम इसमें दो तीनी स्कून मसाला गेरेंगे और इसको अच्छे से भिला देंगे और अब मैंने यहाँ पर एक नेमुर लिया है किसको मैंने काट लिया है अब हम मश्क नेमु के रज को इसके ओपर अच्छे से डाल देंगे इससे क्या ओगा हमारा जो मेस पर याउखे से क्निंबोकी पीसस पे अच्छे से शॉवव हो जाएगा कर देखी देखे कितना अच्री से कॉटिंग हो गई है अब। हम थोड़े से नीबो के है फिर से हम आधा निंबू का दस डालेंगे जो होता है जो मसाली होते है उच्छी से एक तो कोट हो जाते हैं और पर यहां पर यह जो मैं हाज अचाह बना रहे हो भीना गयस के उसके बना ला दी हो तो यह वाला अचाह काफी अच्छी लंबे समय तक बिल्कुल सहीव रहता ह देखें सार मसाल अच्छे से कोट हो गया है बाकी निबू भी ऐसे इस में आड करेंगे और बाकी मसाला भी ऐसे यह दाल देंगे यहां पर मैं तीन चाह निबू का रहा है अच्छे से निचोल दूंगी इससे मारा मसाला अच्छे से निबू की फांकियों पर कोट हो जाए देखें हमने अपने सारे निबू के पीसे को इसमें डाल दिया है और इसके उपर सारा मसाला अच्छे से डाल दिया है और इसमें मैंने पूरे पांच निबू का रस अच्छे से डाल दिया है और देखें यह कितने अच्छे से इसमें पूरा मसाला निबू के उपर कोट हो अब में आपर 200 ग्राम चीनी लूँगी एक किलो निम्बू में आपर 200 ग्राम चीनी ली है क्योंकि हम आम यह निम्बू का जो है मैं पूर 220 ग्राम चीनी लिए हम इस चीनी को भी इसके उपर ही ऐसे डाल देंगे कि हमें जादे मिक्स करने एक है क्योंकि यह सब लेगे तो यह अपना हुट हो कर पूरे में अच्छे से मिक्स हो जाएगी न भी थे मैने फाइव चीन ओ इस में एच्छे से डाल दिया है कि देखिए हमने इसमें सारी चीनि अच्छे से डाल दी है अब हम इसके लिए लगा के इसको अच्छे से हैसे मिक्स करेंगे ताकि जो चीनी है वो अच्छे से इसमें उपर नीचे हो जाए अब देखिए वाओ देखना ये देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है अब हम इसको क्या करेंगे इसको हम 10 जिन त हम इसको लील बन करकर ही धूप में रखेंगे जिससे या फिर आप कोई एक पतला कपड़ा ले लीजी और उसे इसको कवर करके पैरे इसके लील खोलके कवर करके कपड़े से फिर इसको धूप में रखेंगे ताकि इसमें कुछ भी उपर से ना गिरे तो हम इसको 10-15 दिन यह ऐचाय बनायता और यह देखेशंद में कितना अच्छा बना हे और यह खाने में भी भ्योपी टेस्ट ही है और देखें यह नहीं यह कितना ज्यादे जूसी बनाे हैं और Leader देखे हम कोई भी अलग से चार्षनी नहीं डाले थी ऐसे ही इसमें चार्षनी डाले थी डारेक्ट तो देखें कितना अच्छा बन कर तयार हुआ है और देखें कितना बड़िया गला हुआ है now कितने असाने से कट जा रहा है तो देख तो फ्रेंस अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कमेंट और शेयर जुरूर कीजिए और मेरी बागी वीडियो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू